Hello friends, welcome to my channel Techno Guruji. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iQOO के नए smartphone iQOO Z seven five G के बारे में। फ्रेंड्स, इस स्मार्टफोन को इंडिया में इक्कीस मार्च को लॉन्च किया जाना है, लेकिन लॉन्च से पहले इसके सभी स्पेसिफिकेशन लीक हो चुके हैं। तो इस वीडियो में हम इस स्मार्टफोन के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि आने वाली सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं iQOO Z seven five G के बारे में। iQOO के बारे में हम सभी लोग जानते हैं दोस्तों, इसका जो भी स्मार्टफोन होता है वो परफॉर्मेंस सेंट्रिक होता है, लेकिन परफॉर्मेंस के साथ साथ इस स्मार्टफोन में डिस्प्ले और कैमरा भी काफ़ी बेहतरीन दिया जा रहा है। तो एक एक करके हम सभी के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की। इसके जो डिस्प्ले की साइज है वो सिक्स पॉइंट थ्री इंच की full H D plus AMOLED display है और नाइन्टी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ आती है। और इसमें सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको थर्टीन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलने वाली है। और एक और बड़ी चीज़, इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, जो कि इस प्राइस रेंज में मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। बात करते हैं परफॉर्मेंस की। इसमें आपको MediaTek Dimensity nine two zero का सिक्स एन एम बेस्ड वाला प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है। गेमिंग वगैरह के लिए बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स परफॉर्मेंस इस प्रोसेसर में मिल जाते हैं। प्रोसेसर दोस्तों काफ़ी तगड़ा मिलने वाला है और प्रोसेसर का जो भी स्कोर, अंततः स्कोर है वो भी काफ़ी अच्छा है। अंततः स्कोर की बात करें, इसमें आपको पाँच लाख के आसपास आसपास अंततः स्कोर मिल जाएगा, जो कि एक स्मार्टफोन के लिए काफ़ी बेहतरीन होता है इस प्राइस रेंज में। बात करें रैम और स्टोरेज वेरिएंट की, इसको दो रैम वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज और आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज। दोनों स्टोरेज की कीमत के बारे में दोस्तों हम आगे बताने वाले हैं। बात करें इसके बैटरी की, इसमें आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलने वाली है और हाँ, इसमें आपको चौवालीस वाट की चार्जिंग सपोर्ट भी दी जा रही है। कंपनी का दावा है इसके चार्जिंग से इस स्मार्टफोन को आप जीरो से पचास परसेंट तक मात्र पच्चीस मिनट में चार्ज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है चार्जिंग की स्पीड। बात करें स्मार्टफोन के कैमरे की, इसके बैक में आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलेगा, जिसे पहला सेंसर चौंसठ मेगापिक्सल का है, जो जो कि एक ओ I S camera है। कैमरे के बारे में हम इसके लिए आपको दोस्तों बोल रहे थे कि इसका कैमरा अच्छा है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में ओ I S camera मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। दो मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर लगाया गया है। सेल्फी कैमरे की बात करें, इसमें आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। बाकी कनेक्टिविटी फीचर की बात करें फ्रेंड्स, इसमें आपको WiFi six, dual five G, four G VoLTE, Bluetooth five point three का सपोर्ट मिलने वाला है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा कनेक्टिविटी फीचर सारे के सारे इसमें आपको मिल ही रहे हैं। तो ये था दोस्तों iQOO Z seven five G. इसमें आपको वो सभी फीचर मिल जाएंगे दोस्तों जो कि एक स्मार्टफोन में अभी चाहिए होता है।
चाहे वो डिस्प्ले डिस्प्ले देख लीजिए, कैमरा देख लीजिए या फिर इसकी चार्जिंग स्पीड देख लीजिए, दोनों काफ़ी अच्छी, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी दोस्तों। प्राइस रेंज की बात करें तो सबसे पहले इसकी बिक्री की बात करते हैं। इसकी बिक्री इक्कीस मार्च से एक बजे से स्टार्ट हो जाएगी अमेजोन पे और iQOO के ऑफिशियल वेबसाइट पे। प्राइस रेंज की बात करें तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस सत्तर हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है, जो कि इफेक्टिव प्राइस है। इसकी मेन प्राइस ये नहीं है फ्रेंड्स, इफेक्टिव प्राइस इसके लिए हम आपको बता रहे हैं कि सिक्स जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट की कीमत अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी है, लेकिन इसमें आपको बैंक ऑफर दिया जा रहा है पंद्रह सौ रुपये का, तो सत्तर हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी कीमत पड़ जाती है। वही आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट की कीमत उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है और बैंक ऑफर मिला के पंद्रह सौ डिस्काउंट के बाद ये अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये पड़ जाती है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you, thank you very much.